नमस्कार दोस्तों, welcome you to GK tricks. इस वीडियो में हम रीट एग्जाम्स के लिए RBSE 8th class की ज्योग्राफी का चैप्टर नंबर 6 से संबंधित सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न हम इस वीडियो में कवर करेंगे। देखिए, चैप्टर नंबर 6 संबंधित है उद्योगों से। लास्ट बार भी reet exam 2018 में उद्योगों से संबंधित दो प्रश्न पूछे गए थे। एक क्वेश्चन तो इसी चैप्टर से बना था और एक क्वेश्चन बना था जो 10th class की ज्योग्राफी है वहाँ से। तो जब भी 8th class की ज्योग्राफी कंप्लीट होगी हम 9th class की ज्योग्राफी देख लेंगे, उसके बाद हम 10th class की भी ज्योग्राफी देखेंगे। तो आप ईमानदारी के साथ इस सीरीज को फॉलो रखिएगा और जो भी नए स्टूडेंट है जिन्होंने इस सीरीज के पुराने वीडियोस नहीं देखे तो आप इस चैनल को विजिट करके उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा। यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जैसलमेर और जोधपुर की कौन सी खादी प्रसिद्ध है? तो मैं आपको डायरेक्टली आंसर बताऊंगा ताकि वीडियो अधिक लंबा ना बने। तो देखिए, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, जो मेरिनो खादी है वो प्रसिद्ध है जैसलमेर और जोधपुर की। तो लोकेशन भी देख लीजिए आप, यहाँ पर है जैसलमेर और यहाँ पर है जोधपुर। राजस्थान का प्रथम वस्त्र उद्योग स्थापित हुआ था, तो कहाँ पर स्थापित हुआ था? देखिए, ये प्रश्न आया था reet exam 2018 में। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ, ब्यावर में। ब्यावर की आप लोकेशन देख लीजिए, यहाँ पर है अजमेर में ब्यावर। कुटीर और लघु उद्योगों के विकास के लिए प्रयासरत हैं। तो देखिए, कुटीर और लघु उद्योग के विकास के लिए प्रयासरत हैं राजस्थान लघु उद्योग निगम। राजस्थान का सबसे प्राचीन उद्योग कौन सा है? तो देखिए, राजस्थान का जो सबसे प्राचीन उद्योग है वो है सूती वस्त्र उद्योग। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर होगा। उद्योग और केंद्र के संबंध में सही सुमेलित नहीं है। संगमरमर बांसवाड़ा, लाल पत्थर धौलपुर, पीला पत्थर जैसलमेर, ग्रेनाइट टोंक या फिर कोई नहीं। तो देखिए, इसका करेक्ट आंसर होगा जो ग्रेनाइट है ये टोंक का प्रसिद्ध नहीं है। राजस्थान की वस्त्र नगरी व राजस्थान का मैनचेस्टर कहलाता है। तो ये कौन सा जिला कहलाता है? अगर आप लोकेशन जानते हैं कि यहाँ पर कौन सा जिला है तो आप इस क्वेश्चन का आंसर आसानी से बता सकते हैं। देखिए, इसका सही आंसर क्या होगा मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, जयपुर कहाँ पर है? इस मैप में देखिए जयपुर है यहाँ पर, तो जयपुर तो होगा नहीं। जोधपुर कहाँ पर है? जोधपुर है यहाँ पर, ये रहा। अलवर कहाँ पर है? अलवर ये रहा। तो पीछे बच रहा है भीलवाड़ा, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका करेक्ट आंसर होगा। तो भीलवाड़ा की लोकेशन आपको ये ध्यान रखनी है। राजस्थान के कौन से जिले सिले सिलाई वस्त्र की दृष्टि से प्रमुख हैं? तो देखिए, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, जो जयपुर और जोधपुर है ये सिले सिलाई वस्त्र की दृष्टि से प्रमुख हैं। तो जयपुर कहाँ पर है? जयपुर ये रहा और जोधपुर यहाँ पर।
वस्त्रों की रंगाई छपाई तथा बंदेज कार्य हेतु प्रसिद्ध नहीं है। सांगानेर बगरू, जोधपुर नागौर, बीकानेर चूरू, दौसा टोंक। तो देखिए करेक्ट आंसर होगा दौसा और टोंक, ये प्रसिद्ध नहीं है रंगाई छपाई तथा बंदेज कार्य के लिए। तो कौन कौन से प्रसिद्ध है? सांगानेर और बगरू। ये कहाँ पर है? ये है जयपुर में। तो जयपुर की लोकेशन देख लीजिए। इसके अलावा जोधपुर और नागौर भी प्रसिद्ध है। जोधपुर यहाँ पर है, नागौर यहाँ पर, बीकानेर ये रहा और चूरू कहाँ पर है? यहाँ पर। तो लोकेशन में भी आप ध्यान रखिएगा कि कौन सा जिला कहाँ पर है। राजस्थान का पहला सीमेंट कारखाना कब व कहाँ पर खोला गया था? तो देखिए राजस्थान का पहला सीमेंट कारखाना खोला गया था लाखेरी में। कब? 1915 में। लाखेरी कहाँ पर है? लाखेरी है बूंदी में। सीमेंट उत्पादन के लिए प्रमुख कच्चा माल है चूना पत्थर, जिप्सम, कोयला या फिर सभी। तो देखिए करेक्ट आंसर होगा सभी। कच्चे माल की उपलब्धता के कारण कौन सा जिला सीमेंट उत्पादन के लिए आदर्श माना जाता है? तो कौन सा जिला आदर्श माना जाता है? तो देखिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 3 चित्तौड़गढ़। तो ये आप ध्यान रखिएगा, चित्तौड़गढ़ की लोकेशन देख लीजिए, यहाँ पर ये चित्तौड़गढ़। देखिए चित्तौड़गढ़ दो भागों में बटा हुआ है और इसको दो भागों में कौन बांटता है? तो भीलवाड़ा। राजस्थान की पहली शक्कर मिल कब और कहां पर स्थापित की गई थी? तो देखिए राजस्थान की पहली शक्कर मिल स्थापित की गई थी भोपाल सागर में 1932 में। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर 3 इसका करेक्ट आंसर होगा। भोपाल सागर कहाँ पर है? भोपाल सागर है चित्तौड़गढ़ में। राजस्थान का सबसे बड़ा सेज कहाँ पर स्थापित किया गया? तो देखिए राजस्थान का सबसे बड़ा सेज स्थापित किया गया है सीतापुरा जयपुर में। सेज की फुल फॉर्म क्या होती है? Specific economic zone, ये भी आप ध्यान रखिएगा। हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड कहाँ पर स्थित है? तो देखिए हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड स्थित है उदयपुर में। यहाँ पर ऑप्शन नंबर 3 इसका करेक्ट आंसर होगा। तो यहाँ पर आप लोकेशन में देख लीजिए, यहाँ पर है उदयपुर। खेतड़ी कॉपर कॉम्प्लेक्स कहाँ पर स्थित है? तो देखिए खेतड़ी कॉपर कॉम्प्लेक्स स्थित है झुंझुनू में। किस उद्योग को मौसमी उद्योग कहा जाता है? तो देखिए मौसमी उद्योग कहा जाता है शक्कर उद्योग को। तो ये आप ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर 4 इसका करेक्ट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग खनिज आधारित है? तो कौन सा है आप बताएं? सूती वस्त्र उद्योग, सीमेंट उद्योग, चमड़ा उद्योग या फिर शक्कर उद्योग। देखिए करेक्ट आंसर होगा जो सीमेंट उद्योग है ये खनिज आधारित है।
सरसों की तेल घानी के लिए प्रसिद्ध जिला है अलवर, भरतपुर, सवाई माधोपुर, जयपुर या फिर सभी। देखिए करेक्ट आंसर होगा सभी। ये चारों जिले प्रसिद्ध हैं सरसों की तेल की घानी के लिए। लोकेशन में देख लीजिए, यहाँ पर यह रहा अलवर, यहाँ पर यह है भरतपुर, और सवाई माधोपुर कहाँ पर है? यहाँ पर, और जयपुर कहाँ पर है? ये रहा। तो चारों पास में ही है। तो आप चारों जिलों के नाम ध्यान रखने आपको। ये किसके लिए प्रसिद्ध है? सरसों की तेल की घानी के लिए। बरड़ी ऊनी खादी के लिए प्रसिद्ध जिला कौन सा है? तो देखिए ये जिला है जैसलमेर। तिल्ली की खल एवं तेल से संबंधित औद्योगिक इकाइयां कहाँ पर कार्यरत हैं? कोटा, बूंदी, पाली, बारा या फिर सभी। देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा सभी। तो लोकेशन में देख लीजिए, कोटा यहाँ पर रहा, बूंदी ये रहा, बारा यहाँ पर है और पाली है यहाँ पर। तो ये आप ध्यान रखिएगा, यहाँ पर कौन सी औद्योगिक इकाइयाँ कार्यरत है? तिल्ली की खल और तेल से संबंधित। डोरिया साड़ी कहाँ की प्रसिद्ध है? देखिए डोरिया साड़ी प्रसिद्ध है कोटा की, तो ये आपको ध्यान रखना है। अजमेर में किसके तेल की खल से संबंधित औद्योगिक इकाइयाँ प्रसिद्ध हैं? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा मूंगफली। यहाँ पर ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर है। अजमेर की लोकेशन देख लीजिए, यहाँ पर ये रहा। कहाँ पर गन्ने के रस से गुड़ और खांडसारी का निर्माण किया जाता है? कोटा, बूंदी, भीलवाड़ा, उदयपुर या फिर सभी। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा सभी। तो इन सभी को लोकेशन में देख लीजिए। देखिए कोटा यहाँ पर रहा और बूंदी यहाँ पर है, भीलवाड़ा इसके पास में बूंदी के, और नीचे ये रहा उदयपुर। तो आप ये ध्यान रखिएगा इन चारों जिलों के नाम। यहाँ पर गन्ने के रस से गुड़ और खांडसारी का निर्माण किया जाता है। सोने चांदी के आभूषणों एवं रत्नों के लिए विश्वविख्यात केंद्र जौहरी बाजार कहाँ पर स्थित है? तो देखिए जौहरी बाजार है जयपुर में। राजस्थान में सूती वस्त्र की पहली मिल कब व कहाँ स्थापित की गई थी? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा सूती वस्त्र की पहली मिल स्थापित की गई थी ब्यावर में 1889 में। भारत में सर्वप्रथम सीमेंट बनाने का प्रयास कब व कहां पर किया गया? तो देखिए भारत में सर्वप्रथम सीमेंट बनाने का प्रयास किया गया था मद्रास में 1904 में। वन आधारित उद्योग से संबंधित नहीं है औषधि उद्योग, मत्स्य तेल उद्योग, कागज उद्योग या फिर फर्नीचर उद्योग। तो देखिए करेक्ट आंसर होगा वन आधारित उद्योग से संबंधित नहीं है मत्स्य तेल उद्योग। असत्य कथन है सूती वस्त्रों का सर्वाधिक उत्पादन महाराष्ट्र और गुजरात में होता है। मुंबई को सूती वस्त्रों की राजधानी कहा जाता है। ढाका की मलमल, मसूलीपट्टनम की छींट, कालीकट के केलिको सूती वस्त्र विश्वविख्यात हैं। बुरहानपुर, सूरत, वडोदरा की सुनहरी जरी के काम आने वाली सूती वस्त्र विश्वविख्यात है या फिर कोई नहीं।
देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर कोई भी कथन असत्य नहीं है, तो फिफ्थ नंबर सही होगा। तो चारों कथन सत्य हैं, चारों कथनों के जो फैक्ट दे रखे हैं वो आपको कंट्रास्टली ध्यान रखने हैं। सर्वाधिक उत्पादन कहाँ पर होता है? महाराष्ट्र और गुजरात में। और सूती वस्त्रों की राजधानी किसको कहते हैं? मुंबई को। मलमल कहाँ के प्रसिद्ध है? ढाका की। छींट मसूलीपट्टनम और जो कैलिको सूती वस्त्र हैं कालीकट के। बुरहानपुर, सूरत और जो वडोदरा है इनकी जो सुनहरी जरी है वो विश्वविख्यात है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। किस उद्योग को आधारभूत उद्योग कहा जाता है? देखिए प्रश्न कई बार कई एग्जाम आया हुआ है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा लौह इस्पात उद्योग। आकार के आधार पर उद्योग कितने प्रकार के होते हैं? तो देखिए आकार के आधार पर उद्योग होते हैं 3 प्रकार के। फर्स्ट नंबर ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। छोटे पैमाने के उद्योग जिसका अन्य नाम है लघु उद्योग, बड़े पैमाने के उद्योग जिन्हें हम वृहत उद्योग भी कहते हैं, ग्रामीण तथा कुटीर उद्योग। तो ये आप ये ध्यान रखिएगा। उद्योग को व्यवसाय की किस श्रेणी में रखते हैं? देखिए उद्योग को व्यवसाय की द्वितीयक श्रेणी में रखते हैं। कृषि को किस श्रेणी में रखते हैं? कृषि को रखते हैं प्राथमिक श्रेणी में। कौन सी योजना विद्यालय स्तर से ही विभिन्न क्षेत्रों में व्यावसायिक शिक्षा का पाठ्यक्रम लागू करने के लिए बनाई गई? तो ये योजना कौन सी है? देखिए ये योजना है कौशल विकास योजना। जो व्यक्ति अपने परिवार की सहायता से अपने घर पर छोटे पैमाने पर उद्योग कार्य करता है कहलाता है। तो ये उद्योग क्या कहलाता है? देखिए ये उद्योग कहलाता है कुटीर उद्योग। स्वामित्व के आधार पर उद्योग कितने प्रकार के होते हैं? तो स्वामित्व के आधार पर उद्योग होते हैं 4 प्रकार के: निजी उद्योग, सरकारी उद्योग, सहकारी उद्योग और सम्मिलित उद्योग, सम्मिलित या संयुक्त उद्योग। तो ये आप ध्यान रखिएगा। संचार और व्यापार को व्यवसाय की किस श्रेणी में रखते हैं? प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक या फिर कोई नहीं। तो देखिए करेक्ट आंसर होगा तृतीयक श्रेणी में रखते हैं। लघु उद्योग में सम्मिलित कितने श्रमिक छोटे कारखानों में उत्पादन का कार्य करते हैं? तो देखिए लघु उद्योग में कितने श्रमिक होते हैं लगभग, देखिए ये होते हैं 10 से लगाकर 100 के मध्य। सही सुमेलित हैं। सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योग Hindustan Aeronautics Limited, Hindustan Copper Limited. Second है संयुक्त क्षेत्र उद्योग मारुति उद्योग लिमिटेड, सहकारी क्षेत्र उद्योग आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड और सरस डेयरी सहकारी उपक्रम, या फिर सभी। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा सभी कथन यहाँ पर सही सुमेलित हैं। देखिए जो सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योग है उनके यहाँ पर दो उदाहरण दे रखे हैं, आप ध्यान रखिएगा। मारुति उद्योग लिमिटेड किस प्रकार का उद्योग है? संयुक्त क्षेत्र उद्योग। और सहकारी क्षेत्र उद्योग के उदाहरण कौन कौन से हैं? ये दोनों, तो ये आप ध्यान रखिएगा।
जिन उद्योगों का संचालन राज्य और व्यक्ति समूह द्वारा होता है वह कहलाते हैं। तो देखिए इस प्रकार के उद्योग कहलाते हैं संयुक्त क्षेत्र के उद्योग। कच्चे माल के आधार पर उद्योगों को कितने भागों में बांटा गया है? तो देखिए ये बांटा गया है 4 भागों में। तो कौन कौन से? कृषि आधारित उद्योग, समुद्र आधारित उद्योग, खनिज आधारित उद्योग और वन आधारित उद्योग। सरकार द्वारा संचालित हथकरघा उद्योग के विकास के लिए कौन सा कार्यक्रम बुनकरों को सहायता प्रदान करता है? देखिए मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 1, एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम। ये आप ध्यान रखिएगा। और इस प्रश्न का आंसर आपको इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में देना है, जो कि हमने लास्ट वीडियो में देखा था। वोलेस्टोनाइट प्रमुख रूप से कहाँ पर पाया जाता है? पाली, उदयपुर, अजमेर या फिर सिरोही में। देखिए आप ही वे स्टूडेंट है जो फाइनली reet exam में सिलेक्शन के भागीदार रहेंगे, क्योंकि अधिकतर स्टूडेंट तो ऐसे ही है कि थोड़ा बहुत क्वेश्चन देख लिया और छोड़ के चले गए। आप हमेशा यहाँ तक एंडिंग तक आते हैं, कमेंट सेक्शन में आंसर भी लिखते हैं, तो आप निश्चित ही reet exam में सिलेक्शन के भागीदार रहेंगे। बाकी जो स्टूडेंट है थोड़ा बहुत देख के छोड़ के चले गए, उनका मैं कुछ नहीं कह सकता, क्योंकि देखिए लगभग 15 लाख फॉर्म भरे जाएंगे इस बार, लेकिन गवर्नमेंट को आवश्यकता है केवल 2% स्टूडेंटों की इन 15 लाख में से। तो जो अच्छे से तैयारी करेगा उन्हीं का सिलेक्शन होगा। आधे अधूरे क्वेश्चन देख के छोड़ के चले गए और कॉमेडी वाले वीडियो देखना, अलग अलग प्रकार के वीडियो देखना, स्टडी वाले वीडियो से उनको तो आधे नफरत ही है, देखना ही नहीं चाहते हैं। तो मत देखो, उनकी लाइफ है, हमको उनसे कुछ लेना देना नहीं है। जो भी यहाँ तक पहुँचे उन्हें धन्यवाद है कि वो अपनी लाइफ के प्रति सजग हैं। तो आप अपनी स्टडी को कंटिन्यू रखिएगा, बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करनी है, ढील नहीं बरतनी है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। टेलीग्राम चैनल पर आप ज्वाइन हो सकते हैं, सिंपली आप टेलीग्राम पर जाए, वहाँ पर सर्च करें GK tricks education. इस वीडियो में इतना ही है, धन्यवाद।